दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। हरियाणा में चुनाव है। हरियाणा का विधानसभा चुनाव जो 1 अक्टूबर को होना था, अब उसकी तारीख बढ़ गई है और वो 5 अक्टूबर को होगा। जो मतों की गिनती 4 अक्टूबर को होनी थी वो 8 अक्टूबर को होगी, यानी कि थोड़ा सा समय अब और मिल गया है नेताओं को भी, जनता को भी। दोस्तों, इस चुनाव के दरमियान हम लगातार आपसे किसी न किसी मुद्दे पर बात करते हैं। हम आपसे डेली बताते हैं किसी न किसी विधानसभा क्षेत्र का समीकरण, वहाँ की स्थिति, वहाँ के हालात और पुराना वहाँ का इतिहास। आपके साथ आज मैं एक बार फिर मौजूद हूँ हथीन विधानसभा को लेकर। हथीन विधानसभा जहाँ पर कि 30 साल से, 3 दशक से congress के लिए जमीन बंजर है। हथीन विधानसभा जहां पर लगभग 3 दशक से, भले ही बीच में congress की सरकारें तो बनी, लेकिन हथीन में congress के नेता चुनाव नहीं जीते। हथीन के अंदर congress का कोई नेता विधायक नहीं बना। और मैं आपके साथ इसी मसले को लेकर के हूं, इसी बात को लेकर के हूं कि 2024 में आखिर क्या होगा। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताऊं, जो मैं आपको कह रहा था कि 3 दशक से, यानी कि 30 साल से हरियाणा के, यानी कि 30 साल से हथीन के अंदर congress का विधायक नहीं बना। तो अगर आप इसे कुछ यूं देखें, 1991 में यहां पर मास्टर अजमत खां के रूप में congress के अंतिम विधायक बने। मास्टर अजमत खां congress की टिकट पर चुनाव जीतकर विधायक बने और सरकार के अंदर चेयरमैन हुए। वो congress के आखिरी विधायक थे, उसके बाद कोई नहीं विधायक बना congress के सिंबल पर। 1991 में मास्टर अजमत खां चुनाव जीते congress की टिकट पर। 1996 में यहाँ पर चौधरी हर्ष कुमार विधायक बने हरियाणा विकास पार्टी के टिकट पर। 2000 में यहाँ पर चौधरी भगवान साय रावत चुनाव जीते इंडियन नेशनल लोकदल के टिकट पर। 2005 में फिर से चौधरी हर्ष कुमार का नंबर लगा, वो फिर चुनाव जीते और इस बार वो चुनाव जीते इंडिपेंडेंट, निर्दलीय। 2009 में यहाँ पे चौधरी जलेब खां चुनाव जीते, वो भी इंडिपेंडेंट, निर्दलीय। 2014 में यहाँ पर केहर सिंह रावत चुनाव जीते इंडियन नेशनल लोकदल के टिकट पर। और 2019 में यहाँ पर चुनाव जीते प्रवीण डागर, वो भारतीय जनता पार्टी के विधायक बने। 2019 में प्रवीण डागर ने congress को हराया, congress के मोहम्मद इजराइल सेकंड नंबर पर रहे, दूसरी पोजीशन। 2014 में इंडियन नेशनल लोकदल के केहर सिंह रावत विधायक बने, उन्होंने भी congress को हराया, चौधरी जलेब खां उनसे हारे। हालांकि उस चुनाव में चौधरी हर्ष कुमार भी थे भारतीय जनता पार्टी के टिकट पर, वो तीसरे स्थान पर पहुंचे।
2009 में जलेब खां जीते तो उन्होंने congress के कैंडिडेट चौधरी हर्ष कुमार को हराया। 2005 में चौधरी हर्ष कुमार जीते तो उन्होंने भी congress को हराया। 2000 में चौधरी भगवान शाह रावत इंडियन नेशनल लोकदल के टिकट पर जीते तो उन्होंने भी congress को हराया। यानी कि congress का जो विधायक बना यहाँ पे उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद नहीं बना। अब 2024 में क्या, 2024 के चुनाव में क्या हो सकता है? 2009 में जलेब खां का टिकट कटा congress से और वो इंडिपेंडेंट विधायक बन गए। 2005 में चौधरी हर्ष कुमार congress की टिकट चाहते थे, नहीं मिला था, वो भी इंडिपेंडेंट जीत गए थे। यानी कि congress का टिकट कटने वाले इंडिपेंडेंट भी चुनाव जीत गए। अब 2024 की तैयारी है और मैं आपके साथ उसी डिस्कस को लेकर के हूं कि आखिर 2024 में क्या हो सकता है। यहां महत्वपूर्ण बात दोस्तों ये है कि 2024 का जो लोकसभा चुनाव अभी हाल ही में गया, इस चुनाव में congress के कैंडिडेट चौधरी महेंद्र प्रताप जो लोकसभा के कैंडिडेट थे, वो हथीन में इक्यावन हजार से ज़्यादा वोटों से चुनाव जीते। 2019 के चुनाव में जरूर यहां पर कृष्णपाल गुर्जर हथीन से भी आगे रहे थे। 2014 के चुनाव में तो जो 2014 का लोकसभा चुनाव हुआ, उस चुनाव में यहाँ से अवतार सिंह भड़ाना कैंडिडेट थे congress के और कृष्णपाल गुर्जर कैंडिडेट थे भारतीय जनता पार्टी के। उस चुनाव में कड़ा मुकाबला हुआ था। तो यानी कि लोकसभा चुनाव में तो congress का प्रदर्शन फिर भी भले ही ठीक रहा हो, लेकिन विधानसभा चुनाव में दिक्कत होती रही। और मैं आपसे अब उसी बात को लेकर हूं कि 2024 के विधानसभा चुनाव में हथीन में क्या हो सकता है। Hathin Vidhan Sabha chunav में congress का टिकट मांगने वाले लगभग डेढ़ दर्जन से ज़्यादा लोग हैं। 20 लोगों ने दावेदारी की है, अपना अपना आवेदन किया है congress के टिकट के लिए। इनके अलावा ऐसे लोग भी हैं, चौधरी हर्ष कुमार बाद में congress में शामिल हुए जब उनकी आवेदन की तारीख पूरी हो चुकी थी। हालांकि आवेदन तो उन्होंने भी जरूर किया होगा। अब congress किसको टिकट दे तो बात बने। हथीन में congress किसको लाई? 2014 और 2019 का चुनाव यहां से congress हारी। 2014 में चौधरी जलेब खां को टिकट मिला, वो हारे, और 2019 में चौधरी जलेब खां के साहबजादे मोहम्मद इजराइल को टिकट मिला, वो भी चुनाव हारे। हालांकि मार्जिन बड़ा कम था। 2019 का मार्जिन तो लगभग 2200-2400 वोट के आसपास चुनाव हारे थे मोहम्मद इजराइल। अब बात चल रही है कि 2024 में क्या हो, तो मैं आपको बता रहा था कि लगभग डेढ़ दर्जन से ज़्यादा लोगों ने, 20-21 लोगों ने आवेदन किया है congress के टिकट के लिए। टिकट के लिए दिल्ली की दौड़ लगातार जारी है। मोहम्मद इजराइल पहले नंबर पर हैं टिकट की दावेदारी में, चौधरी हर्ष कुमार भी दावा ठोक रहे हैं।
मोहम्मद इजराइल के लिए ये कहा जा रहा है कि अगर उनको टिकट नहीं मिला तो वे फिर चुनाव मैदान में होंगे, इंडिपेंडेंट होंगे या किसी और पार्टी से होंगे। और इधर दूसरी तरफ चौधरी हर्ष कुमार के बारे में बात चल रही है। चौधरी हर्ष कुमार के बारे में बीच में तो ये बातें भी चली कि क्या वो congress छोड़ सकते हैं, लेकिन वो congress में हैं, आज भी congress में हैं और congress की टिकट की दावेदारी कर रहे हैं। अब बात ये आ जाती है कि अगर मोहम्मद इजराइल को अगर टिकट नहीं मिला तो आप कंफर्म मान करके चलें, तय मान करके चलें। एक दिन मोहम्मद इजराइल मुझे मिले थे, मुझसे बात हो रही थी, तो बता रहे थे कि उन्होंने दीपेंद्र हुड्डा जी से कहा कि अगर भाई मुझे टिकट नहीं मिला तो मैं तो चुनाव मैदान में होऊंगा, यानी कि इलेक्शन लड़ेंगे। चौधरी हर्ष कुमार उस स्थिति में अगर उनको टिकट नहीं मिलती तो क्या होता है, क्या वो भी चुनाव लड़ेंगे? अगर वो दोनों चुनाव लड़ेंगे, चौधरी हर्ष कुमार भी अगर उनको टिकट नहीं मिलता, इंडिपेंडेंट आते हैं तो क्या होगा? और अगर मोहम्मद इजराइल को टिकट नहीं मिलती, वो कहीं और से आते हैं तो क्या होगा? हथीन का विधानसभा चुनाव जो है वो बड़ा अलग तरीके से चलता है। यहाँ पर जो चुनाव होता है वो जाट वर्सेस मेव रहता है, या आप कह सकते हैं हिंदू मुसलमान का चुनाव बना करता है। हर चुनाव में बात आती है। अगर congress की टिकट इजराइल मोहम्मद को मिलती है, मैंने आपको कल एक वीडियो शेयर किया था, आप इसमें देख सकते हैं, मैंने आपको डाटा दिए थे कास्ट वाइज कि हथीन में congress का चेहरा कौन होगा, किसको होना चाहिए, कौन हो सकता है। लगभग एक लाख तीन चार हज़ार वोट के आसपास मेव मुस्लिम मतदाताओं के वोट हैं। हालांकि कुछ लोगों ने उस मेरे वीडियो में कमेंट्स में कहा है कि एक लाख दस हज़ार के आसपास हैं। खैर, एक लाख तीन चार हज़ार जो हमने आपको बताया, हम उसी को लेकर के चलें तो वो मेव मुस्लिम मतदाता हैं, यानी कि टोटल जो दो लाख अड़तीस हज़ार के आसपास वोट हैं उसका लगभग बयालीस तैंतालीस परसेंट। और अगर बात करें हिंदू समाज की तो फिर उसके अंदर सबसे ज़्यादा जाट मतदाता हैं अट्ठावन हज़ार के आसपास, उसके बाद तमाम अलग कास्ट हैं, गुजर हैं, राजपूत हैं, एससी हैं, ओबीसी हैं, तमाम कास्ट के मतदाता और आ जाते हैं। अब अगर बात आ जाए कि हथीन से कौन सा चेहरा हो जो congress को चंडीगढ़ तक पहुंचा दे, हथीन से वाया हथीन, चंडीगढ़ तो congress जाती रही, सरकार बनती रही, वाया हथीन कैसे जाए? अगर मोहम्मद इजराइल को टिकट नहीं मिलता तो मैंने आपको बताया वो कह रहे हैं चुनाव लड़ेंगे। अगर मोहम्मद इजराइल चुनाव लड़ते हैं तो उस स्थिति में मान लें कि मेव मुस्लिम मतदाता छिटक जाएगा congress से, और जो हिंदू मतदाता है उसका जो रुझान है वो ज़्यादा भारतीय जनता पार्टी की तरफ है। खासकर जाट मतदाताओं के अंदर भी जिस पाल के नेता को टिकट मिलेगा, जो नाम चला रावत पाल या डागर पाल या सहरावत पाल, तो अपनी उस पाल के अंदर तो उनकी बहुतायत रहेगी ही।
इसके अलावा जो वहाँ पर ओबीसी मतदाता है, गुजर मतदाता है, राजपूत मतदाता है, ब्राह्मण मतदाता है, यहाँ पर भी बीजेपी हैवी रहती है। इस स्थिति में अगर congress का कैंडिडेट कोई ऐसा हुआ जिसकी तरफ में मुस्लिम मतदाता भी नहीं गया तो फिर दिक्कत हो जाएगी। मोहम्मद इसराइल के बारे में ये कहा जा रहा है कि अगर उनको congress का टिकट मिलता है, हालांकि यहाँ पर इंडियन नेशनल लोकदल और बसपा गठबंधन से जो संभावित कैंडिडेट का नाम चल रहा है वो तैयब हुसैन भीमसिका का है, संभावित, क्योंकि अभी उनके नाम की घोषणा नहीं हुई। हालांकि वो घूम रहे हैं, खूब प्रचार कर रहे हैं, लेकिन नाम की घोषणा अभी उनकी हुई नहीं है। अगर मोहम्मद इसराइल को टिकट मिलता है तो फिर आप मान करके चलें कि उनके पास एक बड़ा कास्ट फैक्टर बन जाएगा, मेव मुस्लिम प्लस दलित मतदाता, यानी कि एक लाख तीन चार हज़ार के आसपास मेव मुस्लिम और लगभग अट्ठाईस उनतीस हज़ार दलित मतदाता, यानी कि लगभग एक लाख तीस हज़ार से ज़्यादा का मतदाता ऐसा होगा जिसमें मेजोरिटी ले लेंगे वो। अगर मोहम्मद इसराइल को नहीं मिलता और चौधरी हर्ष कुमार को टिकट मिलता है congress का, तो फिर आप मान लें कि हर्ष कुमार के फेवर में, क्योंकि जो मेव मुस्लिम मतदाता है उसमें नाराजगी बहुत ज़्यादा हो जाएगी congress का टिकट ना मिलने पर। उस स्थिति में अगर मोहम्मद इसराइल इंडिपेंडेंट या किसी और पार्टी से चुनाव लड़ते हैं तो मेव मुस्लिम मतदाताओं का जो बड़ा हिस्सा होगा वो मोहम्मद इसराइल और फिर तैयब हुसैन भीमसिका में बटेगा। congress के पास वोट मिलने की संभावना कम हो जाएगी। उसके बाद जो congress के पास जो मेन वोट शेयर रह जाता है वो आप फिर दलित मतदाता यहाँ फिर से जोड़ लें, लगभग सत्ताईस अट्ठाईस हज़ार उनतीस हज़ार दलित मतदाता, और उसके बाद आप जाट मतदाताओं का एक पक्ष वो जोड़ लें कि लगभग बीस पच्चीस हज़ार जाट मतदाता जोड़ लें कि जिसमें शेयर मिलेगा congress को, बहुतायत नहीं। उस स्थिति में अगर आए तो फिर लगभग पचास पचपन हज़ार मतदाता ऐसे होंगे जो congress माइंडेड लोग होंगे। इस स्थिति में क्या होगा, अगर एक तरफ एक लाख तीस बत्तीस हज़ार मतदाता होते हैं और दूसरी तरफ लगभग तीस लगभग पचास पचपन हज़ार साठ हज़ार मतदाता होते हैं, तो इसके अंदर ज़्यादा मैथमेटिक्स लगाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो कास्ट की केमिस्ट्री है वो जीत हार का मैथमेटिक्स खुद बनाएगी। और राजनीति के अंदर आप कोई कुछ भी कहे, चाहे किसी भी पार्टी के लोग हों, चाहे वो भारतीय जनता पार्टी के लोग कहते हों कि सबका साथ सबका विकास, चाहे वो congress के लोग कहते हों कि congress का हाथ सबके साथ, लेकिन असली बात यह है कि चुनाव के अंदर कास्ट की केमिस्ट्री से जीत का मैथमेटिक्स तय होता है। और मैंने आपको यही बता रहा था कि हथीन विधानसभा के अंदर अगर कास्ट की केमिस्ट्री बिठाने में कामयाब congress ना हुई तो फिर इस चुनाव में भी 2024 में भी congress को बंजर जमीन का सामना करना पड़ सकता है। परिणाम प्रदेश में चाहे कुछ भी हो, जो मैं आपसे एक विधानसभा स्पेशल की बात कर रहा था, उसमें अगर कास्ट की केमिस्ट्री नहीं हुई तो फिर जो मैं आपको बता रहा था जीत का मैथमेटिक्स बिगड़ जाएगा। आपको क्या लगता है, आप हमारी बात से कितना सहमत हैं? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.